बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर दोस्तों। प्रेगनेंसी जब होती है, पहले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने तक आते आते आप अपना अल्ट्रासाउंड करवा लेते हो। कई महिलाएं बहुत पहले भी करवा लेती हैं, जैसे कि कई महिलाओं की अगर प्रेगनेंसी पहले पता चल गई तो वो 45 दिन से 50 दिनों तक आते आते वो अपना अल्ट्रासाउंड करवा लेती हैं। ये काफ़ी ज़रूरी होता है पहला अल्ट्रासाउंड। फिर आता है दूसरा अल्ट्रासाउंड, जिसमें कि बच्चे के किक्स के बारे में और डेवलपमेंट के बारे में, सही से डेवलप हो रहा है या नहीं, हार्ट बीट सही से आ रहा है या नहीं। वैसे तो हार्ट बीट जो है आपके पहले अल्ट्रासाउंड में ही पता चल जाता है। दूसरे में ये पता चलता है कि ग्रोथ सही से हो रहा है या नहीं, बच्चा सही से है या नहीं। फिर थर्ड में जो अल्ट्रासाउंड होता है उसमें हम बच्चे की पोजीशन देखते हैं, एमनियोटिक फ्लूइड को देखते हैं, बच्चे ने हेड डाउन किया है या नहीं, ये सारी जानकारियाँ लेते हैं। कई लोग अपने पहले और दूसरे अल्ट्रासाउंड में अपने जो गर्भनाल है या फिर ये कह लें कि जो प्लासेंटा है उसको भी चेक करते हैं। प्लासेंटा पे जो है प्रेगनेंसी टिकी होती है। प्लासेंटा पोस्टीरियर और एंटीरियर होता है। कई बार प्लासेंटा जो है आपकी प्रेगनेंसी को ख़तरे में भी डाल देता है। जैसे कि अगर प्लासेंटा एंटीरियर हो और वो बिल्कुल आपके गर्भ के मुंह पे आ रहा हो तो कई बार क्या होता है कि नॉर्मल डिलीवरी थोड़ी सी मुश्किल पड़ जाती है। लेकिन फिर अगर डिलीवरी के बाद डेट आते आते तक आपकी प्लासेंटा सही पोजीशन में आ चुकी है तो फिर आपकी डिलीवरी सही से हो सकती है। कई लोग पोस्टीरियर और एंटीरियर अगर प्लासेंटा देखते हैं तो बहुत डर जाते हैं, जैसे कि वो ये समझते हैं कि पोस्टीरियर और एंटीरियर प्लासेंटा से गर्भ में क्या पल रहा है इसकी जानकारी होगी। बिल्कुल भी नहीं, पोस्टीरियर और एंटीरियर प्लासेंटा से गर्भ में क्या पल रहा है इसकी जानकारी नहीं होती है। लेकिन हाँ, आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी है या नहीं है या फिर कोई कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है, इसकी जानकारी ज़रूर हो जाती है। जैसे कई बार पोस्टीरियर प्लासेंटा होता है और बिल्कुल आ, कहे तो मुंह पर ना हो के पीछे की तरफ होता है तो डिलीवरी काफ़ी आसान होती है, नॉर्मल डिलीवरी सही से हो जाती है। अगर एंटीरियर प्लासेंटा है और बिल्कुल मुंह पर है, गर्भ के मुंह पर है, तो नॉर्मल डिलीवरी करवाने में थोड़ी सी मुश्किलें होती हैं। लेकिन वक्त के साथ अगर प्लासेंटा चेंज हो जा रहा है, अपने पोजीशन को चेंज कर दे रहा है, तो काफ़ी अच्छा होता है डिलीवरी के लिए। तो इसलिए घबराने की बात नहीं है। कई बार क्या होता है कि डिलीवरी से 10 दिन 15 दिन पहले भी लोगों के प्लासेंटा जो है, मदर्स के प्लासेंटा चेंज हुई हैं और उनकी डिलीवरी काफ़ी सक्सेसफुल बहुत अच्छे से हुई है। अगर आपकी भी प्लासेंटा पोजीशन कुछ इधर उधर है तो बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है। कई बार बेबी की मूवमेंट की वजह से इधर उधर प्लासेंटा हो जाता है, अपने जगह से भी हो जाता है, खिसक जाता है, तो कई बार माताएं चिंता में रहती हैं, लेकिन फिर सब कुछ ठीक हो जाता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। तो प्लासेंटा पोजीशन हो या हार्ट बीट हो, सही से होगा अल्ट्रासाउंड।